Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम दीपक सानन कमेटी की जो फाइनल रिपोर्ट आने वाली है उसके कुछ Expected Key Features क्या हो सकते हैं उसके बारे में बात करने वाले हैं। अगर हम इस रिपोर्ट की बात करें कि ये कब हमें देखने को मिलेगी तो 90% चांस है कि आपको इसी वीक ये रिपोर्ट देखने को मिल जाएगी। इसमें जो ऑनलाइन एडिटिंग होनी थी वो लगभग पूरी हो चुकी है, बस अब रिपोर्ट की देरी है कि कब हमें ये रिपोर्ट देखने को मिलेगी। अगर हम इसके Expected Key Features की बात करें तो सेट जो है वो हिमाचल में अब इंट्रोड्यूस हो रहा है। हरियाणा में आपने इससे पहले सेट देखा होगा, लेकिन हरियाणा में होता था ऑफलाइन ओएमआर शीट पे सेट करवाया जाता था, लेकिन हिमाचल में आपको सेट जो है वो ऑनलाइन मोड यानी यानी सीबीटी मोड में देखने को मिलेगा। तो एक चीज़ फाइनल यहाँ से हो जाती है कि हिमाचल में जो भी क्लास थ्री की भर्ती अब होगी तो उसके लिए आपको पहले सेट देना होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें कि एक साल में सेट कितनी बार होगा, तो एक साल में जो सेट का एग्ज़ाम है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये मतलब साल में दो बार हुआ करेगा और इसका जो आपका स्कोर होगा वो तीन साल तक वैलिड होगा। मतलब जैसे कि आपने इस साल सेट दे दिया तो नेक्स्ट थ्री ईयर तक जो भी वैकेंसी आएगी उसके लिए आप एलिजिबल हो, मतलब आप उसको फिल कर सकते हो। अगर आप सेट क्वालिफाई नहीं कर पाए तो आप कोई भी एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे। तो इसके बाद नेक्स्ट मैंने आपको बता दिया कि जो सीबीटी है वो ऑनलाइन, मतलब जो सेट है वो ऑनलाइन मोड में होगा। और जैसे एक साल में बारह महीने होते हैं तो लगभग अगर मैंने आपको बताया कि दो महीने, मतलब दो महीने नहीं दो बार सेट होगा, तो बारह महीनों में से आप ऐसा रख लो कि दो महीने आप माइनस कर दो, दो महीने लगातार ये सेट होते रहेंगे। मतलब कि दो बार हुआ तो एक, एक बार जब सेट होगा तो लगभग एक महीना उसमें लग जाएगा, फिर दूसरी बार जब सेट होगा उसमें वन मंथ लगेगा। और ये शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा, जैसे कि मॉर्निंग शिफ्ट में हो गया, इवनिंग में हो गया। और जो भी कंप्यूटर सेंटर हैं या स्कूल या कॉलेजेस में कंप्यूटर है वहाँ पे आपको ये एग्ज़ाम सेट का देखने को मिल सकता है। और उसके बाद ही फिर जो है वो आपको आगे मतलब नेक्स्ट एग्ज़ाम दे सकते हो। अभी कुछ डाउट हैं जो कि इस रिपोर्ट के आने के बाद ही क्लियर होंगे कि क्या प्लस टू क्वालिफिकेशन के लिए सेट अलग होगा या ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन के लिए सेट अलग होगा, अलग-अलग शिफ्ट में अगर एग्ज़ाम होता है तो नॉर्मलाइजेशन क्या यहाँ पे होगी किस तरह से, तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको रिपोर्ट में देखने को मिल जाएंगी। और इसके अलावा मेन मैंने आपको बता दिया कि सेट आ रहा है और हंड्रेड परसेंट आपको अब सेट देना होगा। और इस रिपोर्ट से ही आपको हर एक चीज़ बाकी फर्दर क्लियर हो जाएगी। जैसे ये फाइनल रिपोर्ट आएगी तो ज़रूर मैं जो भी उसमें की पॉइंट्स होंगे जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, फिर हम अलग से एक वीडियो करेंगे कि एच पी आर सी ए में आपको कौन से रूल्स देखने को मिलेंगे, और H P P S C Shimla में आपको कौन से रूल्स देखने को मिलेंगे, फिर उनको कंपेयर करेंगे क्या क्या डिफरेंस है, तो वो वीडियो आपको अलग से देखने को मिलेगी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।